Baby, I'm a rock star, yeah. I'm a rock star, yeah. I'm flexing my guitar.
तो स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे चैनल पर। तो आज के दिन हम इस वीडियो में मशहूर CONFESSION PAGES के बारे में बातें करेंगे। तो शुरू करते हैं। सुशांत सिंह राजपूत depression में थे, उनके लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी। ये सब खबर जानने के बाद पता नहीं लोगों के अंदर क्या जाग गया mental हेल्थ और depression को लेकर कि सब लोग स्टोरियाँ डालने लग गए। अगर आप परेशान हो, depression में हो, तो प्लीज़ मुझे आओ, मुझे बताइए वो बातें जो भी है, मैं आपके साथ खड़ा रहूँगा या खड़ी रहूँगी। बहुत सारे लोग हैं जो इस बात को सच्चे दिल से कहते हैं, लेकिन इनमें से कुछ माताचोद ऐसे भी हैं जो थोड़े दिन पहले अगर उनका दोस्त या कोई भी उनके रिलेटिव या जो, जो भी है आते थे उनके पास कि भाई ऐसी समस्या है, ये प्रॉब्लम है, कहते थे
ओए, कैसी समस्या है? एक तो ये कोरोना, ऊपर से इनका रंडी रोना नहीं संभला जाएगा। एक काम करता हूँ, मैसेज ही नहीं खोलता हूँ, इग्नोर करूँगा, पेज आएगा ही नहीं या आएगी ही नहीं, जो भी है।
जियो भी है, चुप कर साले। ये उन्हीं चार भड़वों के अंदर आते हैं जो साथ में मिलकर एक की मारेंगे बिना ये सोचे कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है, उसको उनका मजाक अच्छा लग रहा है या नहीं। नहीं भाई, हमको तो भाई दूसरी दुनिया के सामने कूल बनने का है, हम तो मिलके मारेंगे एक की। अब बात करेगा मेरा दोस्त सनी, तो सुनिए। Sunny, please introduce yourself once.
Guys, I am Sunny. मैं कहना चाहता हूँ समोसा खाओगे? नहीं खाना? कोई बात नहीं, मैं समोसा खाती बच्ची हूँ।
अरे, धवले ये वाला नहीं भाई, दूसरा मेरा सनी लेके सनी देओल।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सनी देओल। जी हाँ, सनी देओल। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो।
अरे वीडियो पहले से ही शुरू हो चुका है, तू बीच में आया है, जल्दी बात कर।
Actually I am really sorry नाना, मुझे नहीं पता था। तो आज का मुद्दा क्या है?
अरे तेरे को जल्दी बात करने बोला, मुद्दा छोड़, कुर्सी ला, गांड दबा और बैठ। आज मैं बात करेगा, तू फिर से आज देखेगा पूरा वीडियो। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, आज का मेरा मेन मुद्दा था CONFESSION PAGES। तो ये CONFESSION PAGES चलाने वाले भड़वे यहाँ इस दुनिया के नहीं होते हैं।
<laughs> आए ना जादू।
जादू नहीं मेरे लाल, ये लोग अलग किस्म के पादू है। इन लोगों को खुद की जिंदगी में क्या चल रहा है इसकी कोई परवाह नहीं, लेकिन दूसरे की जिंदगी में क्या चल रहा है इस सब की जानकारी होना इनको जरूरी है और दूसरों को भी देना चाहते हैं। ये ऐसे कमीन झाटू किस्म के लोग हैं।
अबे लौड़े अपना काम कर।
पेज का ओनर या तो कोई मर्दानी रंडवा या कोई अलग किस्म की जहरीली छाप लौड़ी हो सकती है, ये इसका भरोसा नहीं। और मैं खास उन पेजेस की बात कर रहा हूँ जहाँ पे एक दूसरे की पर्सनल लाइफ को ये लोग बाहर निकालेंगे। ये उसके साथ वहाँ मचाने गया, इसने उसके साथ वो किया, अरे तेरी बहन की, तेरे को क्या करने का है, वो किधर भी जाए उसकी जिंदगी है। गाड़ी का उतना लोन बाकी है, अरे माता जो तेरे से लिया था क्या, तू भर के देगा क्या उसको? पूरा टाइम मेरे दिमाग में तो एक ही प्रश्न दौड़ता है, यहाँ तो अपने ही अपनों की मारते हैं। क्या बात है। साधारण ज़िंदगी जीने में इन लोगों को बहुत तकलीफ़ होती है, इसलिए लोगों की गांड में उंगली करते बैठते हैं, पता नहीं क्यों। फिर एक दिन मिलते हैं ना तो ऐसी मार खाते हैं, ऐसी मार खाते हैं। लेकिन इनके अंदर एक चीज़ होती है, इनके अंदर होता है नेवर गिव अप एटीट्यूड। एक CONFESSION पेज को रिपोर्ट करके ब्लॉक कर दिया तो दूसरा बनाएँगे बहन के लोड़े। इतना इतना है शक्ति ये लोग के अंदर। इतनी शक्ति कहाँ से लाते हो तुम लोग? और अगर ये पेज की ओनर कोई लड़की रही तो फिर तो उसकी एक्टिंग आप देख ही लीजिए।
ओ my God यार you know I so wanna know कि वो पेज के पीछे कौन है यार। मतलब उसको इतनी सारी बातें कैसे पता चलती है? लाइक कौन बताता है उनको यार? मुझे जानना है यार।
अबे इतनी एक्टिंग कैसे कर लेती है बे? क्या बोलने का इनकी माँ। छोड़ो भाई छोड़ो। तुम लोगों को सबक सिखाने के लिए चमन आइलैंड से मैंने एक भड़वे को उठा के लाया है, खास आप जैसे लोगों के लिए। आप बोल रहा हूँ तुम जैसे मादर चोदों के लिए। तो सुनिए उसका क्या कहना है।
शर्म करो, भगवान से डरो, भोसड़ी वालों, भगवान से डरो, कुछ अच्छा करो लाइफ में। हाँ? दल्ली बच्चों के रंडवे ऐसे बंद करो ये सब नाटक, कुछ लाइफ में अच्छा करो। अरे ऊपर वाले को जवाब देना है, शर्म करो दल्लो, शर्म करो, बुद्धि दो।
और एक दूसरी बात अलग, ये सारे CONFESSION लोगों के बारे में पढ़ पढ़ के, अपने ही दोस्तों के बारे में पढ़ पढ़ के लोगों को मजा आता है। अरे फिर जिस दिन तुम्हारे बारे में आते हैं तो तुम्हारी सुनहरी गांड काय के लिए सड़ जाती है। वो टाइम पे जागते हो और ये रिपोर्ट करो, माँ की चूत रिपोर्ट कर पेज को। क्या, क्यों, कैसे, अब क्या हुआ? इसलिए अच्छे से रहो, खुश रहो, अपने आसपास जो है उन्हें भी खुश रखो। CONFESSION पेजेस बनाओ, ये कि नहीं बनाओ, लेकिन ऐसे बनाओ जिससे लोगों को अच्छा लगे, किसी को दुख ना पहुंचे। या अपने मजे मारने के लिए किसी दूसरे को तुम सड़ा रहे हो, तुम्हारी मत करो ऐसे, ठीक है। लेकिन अगर तुम्हारे अंदर फिर भी चैन नहीं है ना, मैं फिर से आऊंगा तुम्हारी गांड मारने के लिए। और अगर आपको ऐसी हरकतें करनी है तो फिर सोशल मीडिया पे mental हेल्थ और depression को लेकर इसके बारे में चोदनियाँ मत दो। ये सारी बपटिंग अपने पास ही रखिए। फिर मेरे आज की वीडियो का मेन मोटिव ये था कहने का कि प्लीज़ ऐसे फालतू पेजेस मत बनाइए जिससे लोगों को दुख पहुंच रहा हो। अगर आपको मज़ा आ रहा है अपनी गांड में दबा के रखिए, लेकिन किसी दूसरे को दुख ना पहुंचाइए प्लीज़, अच्छा नहीं लगता। ये था नाना का CONFESSION। तो फिर आज का वीडियो में
ना ना आज के वीडियो में भी मैं नहीं आया, ये क्या फालतू मजाक है, मैं नहीं करूंगा फिर वीडियो।
अरे सनी बेटा, नाना का दिमाग आज बहुत ज़्यादा ही गर्म था, I am really sorry. अगली वीडियो में शुरुआत तू ही करेगा और अगली वीडियो में मेरे और भी साथी होंगे तो मज़ा आएगा।
क्या देख रहे हो? वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। यही हफ़्ते में आऊँगा एक अच्छी स्पूफ मूवी लेकर, जिसके अंदर आप लोगों को नाना को देखने का मिलेगा मौका। मगर नाना तब नाना नहीं रहेगा, कोई और बनेगा। तो देख लेना, मज़ा आएगा आप लोगों को। Stay tuned and press the bell icon. वाह, मज़ा आ गया। चलो, तब तक ज़िंदा रहना, मरना नहीं, मरवाना नहीं। टाटा।